दस का बंडल बनाने और दस से देश तक की गिनती से परिचे एलो दोस्तों, मैं हूँ तोता, आपका इस पार्ट में स्वागत है चलो देखते हैं कि आप इस पार्ट में क्या सीखेंगे दस का बंडल क्या होता है और नौ से आगे चीज़ों को कैसे गिनते हैं चोटू की मां को शाम को बॉन फायर के लिए लकडियों की जरूरत है चोटू जंगल से कुछ लकडियां ले आता है चोटू, क्या तुम मुझे गिन कर बता सकते हो कि ये कितनी लकडियां हैं? उसके आगे की गिनती तो मुझे नहीं आती यह तो नौ से ज्यादा लकडियां है कोई बात नहीं चोटू, चलो मैं तुम्हें नौ के आगे की गिनती सिखाती हूँ नौ लकडियों में एक और लकडिय जोड़ेंगे तो ये हो जाएंगी दस, टैन लकडियां अच्छा क्या तुम्हें पता है कि किसी भी चीज के दस के समू को क्या कहते हैं? नहीं मा, क्या कहते हैं? बच्चों क्या आपको पता है दस के समू को क्या कहते हैं? चलो देखें दस का बंडल, बंडल आफ टैन इसका मतलब है कि अगर किसी भी चीजस की संख्या 10 हो तो हम कह सकते हैं कि वो 10 के बंडल में है क्या तुम मुझे इस कमरे में रखी चीजों में से 10 के बंडल के कुछ उधारन बता सकते हो? हाँ मा, ये गिलास 10 है तो हम इनके समूं को 10 का बंडल कह सकते हैं इसी तरह वो किताबें भी दस हैं, तो वो भी एक दस का बंडल बना रही हैं, है न मा? हाँ छोटू, तुम बिल्कूल सही हो, बहुत अच्छे, चलो आप इन बची लकडियों को गिनते हैं, तो ये हैं, दस लकडियां, और इनका दस का बंडल हम ऐसे बना लेते हैं, दस का एक बंडल और एक लकडि हो गई ग्यारह, एलेवन लकडियां, दस का एक बंडल और दो लकडियां हो गई बारह, ट्वेल्व लकडियां, दस का एक बंडल और तीन लकडियां हो गई तेरह, थर्टीन लकडियां, दस का एक बंडल और चार लकडियां हो गई चाओदह, 14 लक्डिया, 10 का एक बंडल और 5 लक्डिया हो गई 15 15 लक्डिया, 10 का एक बंडल और 6 लक्डिया हो गई 16 16 लक्डिया, 10 का एक बंडल और 7 लक्डिया हो गई 17 17 लक्डिया, 10 का एक बंडल और 8 लक्डिया हो गई 18 18 लकडियां, 10 का 1 बंडल और 9 लकडियां, हो गई 19, 19 लकडियां और 10 का 1 बंडल और 10 और लकडियां, मतलब 10 के 2 बंडल, तो हो गई पूरी 20, 20 लकडियां तो छोटू, हमारे पास जैसे ही 10 चीजें पूरी हो जाती हैं, हम उसका एक बंडल बना लेते हैं और 9 तक की संख्याओं को खुला गिनते हैं फिर 19 के बाद जैसे ही हमारे पास एक और लकड़ी आई, तो हमने 10 का एक और बंडल बना लिया और हमारे पास हो गए दस के दो बंडल इसका मतलब है कि मैं बीस लकणियां लेकर आया था हाँ छोटू, तुम बिलकुल सही हो चलो, अब जाकर हाथ धोलो आप लोग भी अपने आसपास की चीजों की संक्या को दस का बंडल बना कर जरूर किनना तो बच्चों, आज के लिए बस इतना ही इस वीडियो में हमने जाना कि दस का बंडल क्या होता है और नौ से आगे चीजों को कैसे गिनते हैं अगले वीडियो में हम दस के बंडल बना कर गिनती करने के कुछ और उदारन देखेंगे तब तक के लिए बाई दोस्तों